Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, how are you? I think you will be fine. I am Neelam and I welcome to all of you to our study channel Kautilya Study Zone. तो आज हम अपना सेवन चैप्टर का जो फिफ्थ पार्ट है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज के पार्ट के अंदर हम डिस्कस करेंगे about right to freedom and of religion, यानी रिलीजन के लिए जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या फ्रीडम हमें दी गई है, किस तरीके से ये क्या क्या प्रोविज़न किए गए हैं रिलीजन से रिलेटेड, तो उसके बारे में आज हम अपने इस पार्ट के अंदर देखेंगे। तो देखिए जो हमारे फ्रीडम ऑफ रिलीजन की अगर हम बात करें तो ये राइट जो हमारा 28 से 25 से लेकर 28 आर्टिकल तक कवर होता है। तो देखिए अब हम किस आर्टिकल के अंदर क्या क्या प्रोविज़न है उनको डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो देखिए बात करें आर्टिकल 25 के बारे में। देखिए आर्टिकल 25 के बारे में बात की गई है तो वहाँ पर प्रोविज़न किया गया है कि आपको क्या है, फ्रीडम है of conscience, free profession, practice and propagation of religion, यानी आप किसी भी रिलीजन को फॉलो कर सकते हैं, प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो देखिए इनकी इनका मतलब क्या है कि इस हर एक टर्म को हम यहाँ पर देखेंगे कि फ्रीडम ऑफ कंसाइंस का मतलब क्या है। तो देखिए फ्रीडम ऑफ कंसाइंस के अंदर आता है कि हमारी इनर फ्रीडम, कि हमने अपने गॉड के साथ क्या रिलेशन अपना एस्टेब्लिश किया है, तो ये हमारी इनर फ्रीडम है, यानी हम गॉड के साथ जो है जिस जिस तरीके का चाहें अपना रिलेशन जो है वो एस्टेब्लिश कर सकते हैं, तो ये हमारी जो है फ्रीडम के अंदर आता है। उसके बाद देखिए right to profess. Right to profess का मतलब है कि जो है आप अपने रिलीजन को डिक्लेयर कर सकते हैं, आप ओपनली और फ्रीली सबको बता सकते हैं कि मैंने इस रिलीजन को फॉलो किया है, तो यहाँ पर आपको राइट है, इस तरीके की फ्रीडम आपको है कि आप पब्लिकली इसको क्या कर सकते हैं, डिक्लेयर कर सकते हैं। उसके बाद देखिए right to practice. Right to practice का मतलब है कि आप जो है वर्शिप कर सकते हैं, रिचुअल्स कर सकते हैं, उसके साथ साथ सेरेमनीज जो है ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, जहाँ पर जो है अपने रिलीजन से रिलेटेड, जैसे आपने देखा है कि कई जगह पर जो है अलग अलग टाइप के जो है फेस्टिवल्स जो हैं वो ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, जैसे कि दुर्गा फेस्टिवल के टाइम पर देखा है आपने दुर्गा पूजा होती है तो जगह जगह पर, तो इस तरीके की रिचुअल सेरेमनीज जो हैं वो आप परफॉर्म कर सकते हैं। आगे आता है right to propagate. Right to propagate का मतलब है कि ट्रांसमिशन और dissemination of one's religion belief, यानी आप अपने जो बिलीफ हैं, अपने रिलीजन के अंदर जो बिलीफ हैं, जो डॉक्ट्रिन्स हैं, जो सिद्धांत हैं जो आपके रिलीजन के अंदर आते हैं, तो आप उनको दूसरों को ट्रांसमिट कर सकते हैं, यानी दूसरों को आप उनको बता सकते हैं, उनका प्रचार कर सकते हैं। अपने रिलीजन का प्रचार करने के लिए भी आप पूरी तरह से स्वतंत्र हैं, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखने कि आप जो है दूसरे को फोर्सेबली कन्वर्ट नहीं करेंगे अपने रिलीजन के अंदर, यानी कोई दूसरे रिलीजन का अगर व्यक्ति है तो आप उसके साथ किसी भी तरीके का फोर्सेबल कन्वर्जन यहाँ पर नहीं कर सकते। कि आप अपने जो है डॉक्टर उनको बता सकते हैं, उनको ट्रांसमिट कर सकते हैं, लेकिन आप फोर्स नहीं करेंगे उनके साथ कि वो आपके रिलीजन को अपनाएं। तो यहाँ पर देखिए ये हमारे जो है चार टर्म कंसाइंस और इसके साथ साथ प्रोफेस और उसके बाद प्रैक्टिस और प्रोपोगेट, ये हमारे चार की चार टर्म जो है यहाँ पर क्लियर हो चुकी हैं।
अब देखिए जो राइट आर्टिकल 25 है, इसके अंदर हमारे रिलीजियस बिलीफ के साथ साथ जो रिलीजियस प्रैक्टिस हैं उनको भी कवर किया जाता है। मतलब जो डॉक्ट्रिन्स हैं उनके साथ साथ जो है रिचुअल्स को भी यहाँ पर क्या किया जाता है, कवर किया जाता है आर्टिकल 25 के अंदर। यानी आप जो सिद्धांत हैं, जो रिलीजन के अंदर जो सिद्धांत हैं आपके, उनको आप फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप रिचुअल जो हैं वो भी परफॉर्म कर सकते हैं। इसके बाद देखिए ये जो राइट है वो सिटीज़न और नॉन सिटीज़न दोनों के लिए है, लेकिन यहाँ पर इसके इस राइट के ऊपर जो है कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन भी है। वो किस वजह से हो सकती है? देखिए पब्लिक ऑर्डर, ऐसा नहीं है कि आप पब्लिकली जो है आ, किसी भी आ, जो मेन रोड पर है आप किसी तरीके की रिचुअल परफॉर्म करने लग जाएं, तो देखिए इससे जो है पब्लिक ऑर्डर क्या होगा, डिस्टर्ब होगा, तो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन है। आप चाहे तो अपनी रिचुअल्स जो हैं, जो भी दुर्गा पूजा या फेस्टिवल आपने मनाना है तो उसके लिए कोई प्लेस डिसाइड करें, वहाँ पर जो है आप उसको ऑर्गेनाइज करें ताकि जो है बाकी की जो पब्लिक है उसको किसी तरीके की कोई भी डिस्टर्बेंस डिस्टर्बेंस ना हो। तो देखिए यहाँ पर पब्लिक ऑर्डर की वजह से यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लग सकती हैं मोरालिटी के बेस पर, हेल्थ के बेस पर, और इसके साथ साथ other provision related to fundamental right. Fundamental right के अंदर जो दूसरे प्रोविज़न किए गए हैं उनसे रिलेटेड भी यहाँ पर जो है कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती हैं। तो ये आर्टिकल 25 के अंदर आता है। अब देखिए जो यहाँ पर स्टेट है उसको परमिशन दी गई है कि वो क्या कर सकता है, रेगुलेट कर सकता है और रिस्ट्रिक्ट कर सकता है कोई भी ऐसी एक्टिविटी, रिलीजियस प्रैक्टिस की कोई भी ऐसी एक्टिविटी और जो अदर जो कि इकोनॉमिक, फाइनेंशियल और पॉलिटिकल एक्टिविटी है या फिर कोई सेकुलर एक्टिविटी है, उसको क्या कर सकता है स्टेट, अगर उसको लगता है कि ये पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब कर रही है या मोरालिटी या लोगों के हेल्थ को अफेक्ट कर रही है, तो जैसे कि आपने देखा है कि दशहरा वगैरह पे हम जो है ये रावण के पुतले वगैरह जलाते हैं, तो उस टाइम पर देखिए काफ़ी जो है पोल्यूशन उस टाइम पर होता है, तो वहाँ पर जो है रिस्ट्रिक्शन की जा सकती है। इसी तरीके से दिवाली फेस्टिवल पर जैसे ही आप इतने सारे क्रैकर्स जो है वहाँ पर जलाते हैं, तो उस पर भी स्टेट क्या कर सकता है, वहाँ पर इसके लिए रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है, क्योंकि पब्लिक हेल्थ पर जो है बुरा इफेक्ट डाल रहा है। अदरवाइज़ आप जो है पूरे फ्री हैं कि आप किसी भी तरीके से अपना फेस्टिवल जो है वो मना सकते हैं। अब देखिए इसके अंदर जो है ये स्टेट इसको परमिशन है कि वो इनको रेगुलेट भी कर सकता है और रिस्ट्रिक्ट भी कर सकता है, कोई भी इकोनॉमिक, फाइनेंशियल या पॉलिटिकल एक्टिविटी होती है या दूसरी कोई भी सेकुलर एक्टिविटी होती है। इसके साथ साथ देखिए कि स्टेट क्या कर सकता है, सोशल वेलफेयर को सोशल वेलफेयर को ध्यान में रखते हुए रिफॉर्म भी कर सकता है और ओपन कर सकता है जो हिंदू की रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है उनको, किन के लिए, जो दूसरी क्लासेस हैं और सेक्शन जो आते हैं हिंदूज़ के अंदर। देखिए हिंदूज़ के अंदर किन किन को कवर किया जाता है, जैन, सिख और बुद्धिस्ट, इन तीनों को इनके अंदर हिंदू के अंदर कवर किया जाता है हिंदूज़ के अंदर। तो देखिए इनके लिए भी जो है हिंदू की जो भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, जो भी टेम्पल्स वगैरह हैं या दूसरी इंस्टीट्यूशन है, उनको जो है बाकी सेक्शन के लिए ओपन किया जा सकता है। और जो बाकी क्लासेस हैं, चाहे वो बैकवर्ड क्लासेस हैं या एस सी एस टीज़ हैं, उनके लिए भी इनको ओपन किया जा सकता है, क्योंकि आपको पता है कि पहले टाइम पर क्या होता था, अनटचेबल्स को जो है मंदिर के अंदर, टेम्पल के अंदर जो है एंट्री नहीं दी जाती थी। लेकिन जो स्टेट है वो सोशल वेलफेयर के लिए और रिफॉर्म लगा लाने के लिए और इस, इसके लिए क्या कर सकता है, ये जो है रिलीजियस जो इंस्टीट्यूशन है उनको ओपन कर सकता है सभी के लिए। अब देखिए यहाँ पर जो आर्टिकल 25 के अंदर दो एक्सप्लेनेशन और दी गई हैं कि जो जो सिख कम्युनिटी है वो जो कृपान जो धारण करती है, कृपाण जो धारण करते हैं वो, तो वो किसके अंदर आता है, राइट टू प्रोफेशन के अंदर आता है। प्रोफेशन, अभी हमने चार टर्म देखी, देखिए देखिए यहाँ पर हमने कंसाइंस, प्रोफेशन, प्रैक्टिस और प्रोपोगेट देखा, तो देखिए इस राइट के अंदर आता है, तो इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछा जा सकता है कि कंसाइंस के अंदर आता है, प्रैक्टिस के अंदर आता है या प्रोपोगेट के अंदर आता है। तो देखिए ये प्रोफेशन के अंदर आता है। तो कृपान धारण करके उन्होंने क्या किया, अपने रिलीजन को पब्लिकली डिक्लेयर किया है कि हम सिख रिलीजन को फॉलो करते हैं। तो ये जो है इसके अंडर ये एप्लीकेशन दी गई है आर्टिकल 25 के अंदर। दूसरी एक्सप्लेनेशन के अंदर बताया कि जो हिंदूज़ हैं उनके अंदर जो है सिख, जैन और बुद्धिस्ट को भी इंक्लूड किया जाता है। अब बात करते हैं आर्टिकल 26 के बारे में। देखिए आर्टिकल 26 के अंदर जो है मैनेज करने की बात की गई है, जो रिलीजियस अफेयर्स हैं उनको मैनेज करने की बात की गई है। अब देखिए कि आर्टिकल 25 के अंदर हमने बात की कि हमने जो है इंडिविजुअल्स के राइट देखे हैं वहाँ पर कि इंडिविजुअल जो है वो कोई भी रिलीजन फॉलो कर सकता है, यानी उसको पूरी की पूरी जो है फ्रीडम है। लेकिन आर्टिकल 26 के अंदर बात की गई है जो रिलीजियस डिनोमिनेशन है, मतलब रिलीजियस जो ग्रुप्स हैं वो कोई भी रिलीजन फॉलो कर सकते हैं, यानी काफ़ी सारे इंडिविजुअल जो है मिलकर जो है किसी भी स्पेशल ग्रुप को, किसी भी जो है कोई भी सेक्शन जो सोसाइटी का वो किसी भी रिलीजन को फॉलो कर सकता है। तो देखिए इसके अंदर जो है कौन कौन से राइट इनको दिए गए हैं जो कि रिलीजियस डिनोमिनेशन को दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है आप अपना कोई भी जो इंस्टीट्यूशन है रिलीजियस इंस्टीट्यूशन उसको एस्टेब्लिश कर सकते हैं, उसको मेंटेन कर सकते हैं। तो ये जो है इसके अंदर आपको राइट दिया गया है कि अपना कोई भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन आप एस्टेब्लिश कर सकते हैं, मतलब उसकी स्थापना कर सकते हैं और उसको मेंटेन कर सकते हैं। सेकंड उन्होंने बात की है कि आप उसके जो भी आपने इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश की है उसके सारे के सारे जो अफेयर्स हैं उनको आप मैनेज कर सकते हैं, आपको इनको मैनेज करने की पूरी स्वतंत्रता है। इसके बाद बात की गई है कि आप अपनी इंस्टीट्यूशन को एस्टेब्लिश करने के लिए या उससे रिलेटेड कोई भी आपने कार्य अगर करने हैं तो उसके लिए आप जो है मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी दोनों टाइप की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो परचेज कर सकते हैं, एक्वायर कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो आपने प्रॉपर्टी एक्वायर की है उसको आप जो है एडमिनिस्टर करने का भी आपके पास पूरा का पूरा राइट है, स्टेट इसके अंदर कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो है चार राइट इनके अंदर दिए गए हैं कि जो रिलीजियस ग्रुप्स होते हैं और डिनोमिनेशन है उनके ये चार राइट यहाँ पर दिए गए हैं। और पहले जो आर्टिकल 25 के अंदर हमने बात की थी तो वो इंडिविजुअल्स के बारे में बात की थी। तो देखिए ये वही जो जो अभी मैंने आपको बताया है कि आर्टिकल 25 जो है वो इंडिविजुअल्स के राइट की गारंटी देता है और आर्टिकल 26 जो है वो रिलीजियस डिनोमिनेशन है जो उनके राइट्स के बारे में बात करता है। आर्टिकल 26 के अंदर एक तरीके से कलेक्टिव फ्रीडम की बात की गई है, यानी इंडिविजुअल्स का जो ग्रुप है उनकी कलेक्टिव फ्रीडम के बारे में जो है आर्टिकल 26 बात करता है।
अब देखिए कि जो आर्टिकल 25 के अंदर हमने देखा था कि रिस्ट्रिक्शन लग सकती हैं किस किस बेस पर, पब्लिक ऑर्डर के बेस पर, मोरालिटी के बेस पर और हेल्थ के बेस पर। और इसके साथ साथ FUNDAMENTAL RIGHTS में दूसरे प्रोविज़न जो है उनसे रिलेटेड जो है कोई भी रिस्ट्रिक्शन आर्टिकल 25 के अंदर लग सकती है। यहाँ पर बात की गई है कि आर्टिकल 26 के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लग सकती है, लेकिन उसके लिए ओनली थ्री ग्राउंड्स यहाँ पर दिए हैं, पब्लिक ऑर्डर दिया है, मोरालिटी दी है और हेल्थ दिया है। यहाँ पर जो है कोई दूसरा FUNDAMENTAL राइट है उससे रिलेटेड अगर प्रोविज़न है तब यहाँ पर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगेगी, not subject to other provision. तो देखिए आर्टिकल 25 और 26 में यही डिफरेंस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन जो है यहाँ पर अदर प्रोविजंस की वजह से भी लग सकती है, लेकिन यहाँ पर ओनली जो है थ्री राउंड्स दिए हुए हैं, दूसरे प्रोविज़न के वजह से यहाँ पर कोई भी जो है रिस्ट्रिक्शन नहीं लग सकती। अब देखिए जो सुप्रीम कोर्ट है इन्होंने जो रिलीजियस डिनोमिनेशन है उनके लिए तीन कंडीशन की बात की है कि रिलीजियस डिनोमिनेशन उन्हीं को कहा जाएगा जो ये तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं। देखिए जो रिलीजियस ग्रुप्स हैं अगर इन तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं तो उनको ही रिलीजियस डिनोमिनेशन का नाम दिया जाएगा। अब देखिए सबसे पहले जो कंडीशन है इसके अंदर कहा है कि यहाँ पर कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल होनी चाहिए, यानी काफ़ी सारे इंडिविजुअल जो है उनका एक ग्रुप होना चाहिए जो कि एक सिस्टम ऑफ बिलीफ और डॉक्ट्रिन को फॉलो करते हैं, मतलब कुछ स्पेशल सिद्धांतों को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर एक तरीके से कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल की बात की है और उनके कुछ डॉक्ट्रिन की बात की है। इंडिविजुअल के साथ साथ यहाँ पर जो है उनके बिलीफ और डॉक्ट्रिन भी होने चाहिए। उसके बाद सेकंड इन्होंने बात की कि इनकी कॉमन ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए, एक कॉमन ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने दस ऑर्गेनाइजेशन जो है यहाँ पर एस्टेब्लिश कर दी हैं। उसके बाद बात की गई है कि इसको एक डिस्टिंक्ट नेम जो है, डिस्टिंक्टिव नेम जो है वो दिया जाना चाहिए, मतलब एक इसका प्रॉपर नेम भी होना चाहिए। तो यहाँ पर जो है इसके लिए थ्री कंडीशंस हैं और इसके हिसाब पर जो है इसी के अकॉर्डिंग थ्री कंडीशन का जो क्राइटेरिया सुप्रीम कोर्ट ने रखा है, इसके आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो रामकृष्ण मिशन है और आनंद मार्ग है ये जो है हिंदू रिलीजन के अंदर रिलीजियस डिनोमिनेशन है। तो इन्होंने रामकृष्ण मिशन और आनंद मार्ग को क्या बताया है, ये रिलीजियस डिनोमिनेशन है, ये ये तीनों टाइप की जो कंडीशन दी गई हैं उनको सेटिस्फाई करती हैं। लेकिन अरबिंदो सोसाइटी के बारे में बताया गया है कि अरबिंदो सोसाइटी को रिलीजियस डिनोमिनेशन नहीं माना गया है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि अरबिंदो सोसाइटी के द्वारा जो है अरबिंदो जो अरबिंदो हमारे सोशल रिफॉर्मर हुए हैं उन्होंने जो है अपनी जो उनकी फ़िलोसफी है उनको ये सोसाइटी फॉलो करती है, लेकिन इनके जो है अपने कोई भी बिलीफ या डॉक्ट्रिन नहीं है, कोई भी एस्टेब्लिश जो बिलीफ और जो डॉक्ट्रिन की बात की गई है वो नहीं है। तो देखिए एक तरीके से जो है ये इस कंडीशन को पूरा नहीं करते, जो फर्स्ट कंडीशन है अरबिंदो सोसाइटी उस फर्स्ट कंडीशन को पूरा नहीं करती, इसलिए जो है अरबिंदो सोसाइटी को रिलीजियस डिनोमिनेशन का टैग नहीं दिया गया है।
अब बात करते हैं हम आर्टिकल 27 के बारे में। देखिए आर्टिकल 27 के अंदर बात की गई है टैक्सेशन से रिलेटेड, यानी आपकी जो है अगर आप अपने रिलीजन को प्रमोट करने के लिए और उसको मेंटेन करने के लिए अगर किसी भी तरीके की कोई भी एक्सपेंडिचर अगर आप करते हैं तो उसके ऊपर जो है आपको कोई भी टैक्स पे नहीं किया जाएगा। यानी आपको कंपेल नहीं किया जा सकता कि आप कोई भी टैक्स उस पर पे करें अगर आप जो है अपने रिलीजन को प्रमोट करते हैं या उसको मेंटेन करने से रिलेटेड कोई भी एक्सपेंडिचर करते हैं। तो देखिए स्टेट जो है यहाँ पर को, आ, किस जो टैक्स मनी जो कलेक्ट की जाती है स्टेट के द्वारा, यानी जो हमारी गवर्नमेंट जो हमारी टैक्स मनी को कलेक्ट करती है, तो देखिए उसको वो खर्च नहीं कर सकती प्रमोट करने के लिए किसी पार्टिकुलर रिलीजन को। ऐसा नहीं है कि हमारी स्टेट गवर्नमेंट जो है वो हिंदू रिलीजन या मुस्लिम रिलीजन या कोई अदर रिलीजन है उसको प्रमोट करने के लिए जो पब्लिक के द्वारा जो टैक्स मनी पे की जाती है तो उसको जो है वहाँ पर खर्च नहीं कर सकती। इसके साथ साथ जो है ये प्रोहिबिट करता है स्टेट को कि वो किसी एक रिलीजन को जो है फेवर नहीं करेगा, ना ही उसको पैटर्नाइज करेगा, ना ही उसको सपोर्ट करेगा। मतलब कहने का ये है कि स्टेट जो है किसी एक पार्टिकुलर पार्टिकुलर जो रिलीजन है और किसी एक स्पेसिफिक रीजन जो रिलीजन को क्या नहीं कर सकता, प्रमोट नहीं कर सकता, उसको फेवर नहीं कर सकता, पैटर्नाइज नहीं कर सकता और इसके साथ साथ उसको सपोर्ट नहीं कर सकता। तो देखिए तो यहाँ पर और ना ही उसके ऊपर कोई टैक्स मनी जो है वो स्पेंड कर सकता है। लेकिन यहाँ पर एक जो है बात की गई है कि अगर स्टेट चाहे तो सभी के सभी रिलीजन को प्रमोट करने के लिए और उनकी मेंटेनेंस करने के लिए टैक्स को जो है यूज़ कर सकता है। यानी अगर उसने सभी रिलीजन जो जितने भी हमारी कंट्री के अंदर रिलीजन है उन सबको प्रमोट करने के लिए अगर वो कोई एक्सपेंडिचर कर सक करना चाहता है तो उसके लिए उसको पूरी फ्रीडम है कि स्टेट ऐसा कर सकता है। अब देखिए कि जो ये आर्टिकल हमारा आर्टिकल 27 है, इसके अंदर देखिए आर्टिकल 27 के अंदर ओनली जो टैक्स है उसको प्रोहिबिट किया है कि टैक्स नहीं लिया जाएगा आपसे। लेकिन अगर बात की जाए फ़ी, तो आपसे फ़ी चार्ज की जा सकती है, आपसे टैक्स नहीं लिया जा सकता लेकिन आपसे फ़ी चार्ज कर सकते हैं। फ़ी क्यों चार्ज करते हैं? देखिए क्योंकि जो है स्टेट आपके जो रिलीजन को काफ़ी सारी सर्विस प्रोवाइड करने का काम करता है, जैसे स्पेशल सर्विस और सेफ्टी मेजर्स। जैसे आपने देखा होगा कई जगह जो है जहाँ पर इसी तरीके की आप किसी टेंपल वगैरह में जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ वहाँ पर होती है, तो देखिए वहाँ पर पुलिस पर्सनल और आर्मी पर्सनल जो है वो अपॉइंट किए जाते हैं। तो एक तरीके से आपसे आपकी सेफ्टी के लिए वो क्या प्रोवाइड करते हैं, आपके मतलब सेफ्टी के लिए सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो इसलिए जो है स्टेट क्या कर सकता है, उसके लिए आपसे फ़ी चार्ज कर सकता है, यानी टेम्पल की एंट्री के लिए आपसे फ़ी चार्ज कर ली जाती है या आ, कि कोई और चीज़ जो है एक तरीके से आपसे इस तरीके से सर्विस के लिए ली जाती है। और इसके साथ साथ जो स्टेट जो है क्या करता है कि जो भी रेगुलेशन से रिलेटेड जो उसके एक्सपेंडिचर होते हैं, यानी रिलीजन की जो रेगुलेशन करने से रिलेटेड जो भी एक्सपेंडिचर स्टेट करता है वो भी इस फ़ी के रूप में जो है चार्ज किया जा सकता है। तो इस तरीके की जो है फ़ी आपसे चार्ज की जा सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप ध्यान में रख सकते हैं कि यहाँ पर टैक्स जो है वो आपसे चार्ज नहीं किया जा सकता, लेकिन एक फ़ी जो है वो आपसे चार्ज की जा सकती है। अब बात करते हैं आर्टिकल 28 के बारे में।
तो देखिए आर्टिकल 28 के अंदर बात की गई है अटेंड करने से रिलेटेड कि जो रिलीजियस इंस्ट्रक्शन जो दी जाती हैं, जो कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के अंदर काफ़ी सारी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन जो दी जाती हैं, उनको अटेंड करने से रिलेटेड है, क्या उनको अटेंड किया जा सकता है, वो आपकी फ्रीडम है कि नहीं है। देखिए अगर कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, अगर वो गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई है, यानी स्टेट के फंड से बनाई गई है, वोली पूरी की पूरी जो है वो स्टेट के फंड से बनी है, जैसे कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, तो ये हमारे जो है स्टेट के द्वारा बनाए गए हैं, पूरे के पूरे मेंटेन किए गए हैं। तो यहाँ पर जो है आपको कोई भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन अगर दी जाती है तो आपकी पूरी स्वतंत्रता है कि आपको यहाँ पर कोई, मतलब यहाँ पर आपको जो है कोई भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दी जाएगी, यानी किसी एक स्पेशल रिलीजन को फॉलो करने के लिए यहाँ पर नहीं कहा जाएगा, चाहे वो हिंदू है, मुस्लिम है, बुद्धिस्ट है, जैनिज्म है, कुछ भी है, तो वहाँ पर जो है इस तरीके की कोई भी इंस्ट्रक्शन यहाँ पर नहीं दी जाएगी। उसके बाद बात की गई है अगर कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वो एडमिनिस्टर तो की जाती है स्टेट के द्वारा, लेकिन उसको एस्टेब्लिश किया गया है किसी एंडोमेंट या ट्रस्ट के द्वारा। तो देखिए किसी एंडोमेंट या किसी ट्रस्ट के द्वारा अगर इसको ऐसा किया गया है तो वहाँ पर रिलीजियस इंस्ट्रक्शन जो है वो दी जा सकती हैं। देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछा जा सकता है और अलग अलग कंडीशन आपके साथ रखी जा सकती है और पूछा जा सकता है कि क्या यहाँ पर इंस्ट्रक्शन अलाउड है या नहीं है। तो इनको आप जो है अच्छे से जो है अपने माइंड में सेट कर लें ताकि आपको याद रहे और आपका क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल ठीक हो। तो देखिए यहाँ पर बात की गई है कि अगर पूरी की पूरी जो है स्टेट के द्वारा मेंटेन की गई है तो वहाँ पर कोई भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दी जाएगी। लेकिन आगे बात की गई है अगर एडमिनिस्टर तो स्टेट के द्वारा की जाती है, लेकिन उसको स्थापित किया गया है किसके द्वारा, किसी एंडोमेंट या ट्रस्ट के द्वारा उसको स्थापित किया गया है, तो वहाँ पर जो है रिलीजियस इंस्ट्रक्शन जो है वो दी जा सकती हैं। उसके बाद बात की गई है कि अगर कोई भी जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वो किसी स्टेट जो कि रिकॉग्नाइज कर की गई है स्टेट के द्वारा और जो एड रिसीव करती है स्टेट के फंड से, मतलब एक तरीके से सहायता के रूप में कुछ फंड उसको दिया जाता है, यानी पूरी की पूरी स्टेट के द्वारा एस्टेब्लिश नहीं की गई है, ओनली कुछ एक जो है ग्रांट के रूप में या एड के रूप में उसको दे दिया जाता है। अगर इस तरीके की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन अगर एस्टेब्लिश की गई हैं तो वहाँ पर देखिए कि ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो है उनको फॉलो करना चाहते हैं या नहीं, यानी आपको कंपेल नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर आपको कंपेल नहीं किया जा सकता, यहाँ पर आपकी कंसेंट पर, बिना आपकी कंसेंट के जो आपको मजबूर नहीं किया जाएगा। अगर कोई माइनर बच्चा है, माइनर बच्चा है तो वहाँ पर जो है उसके पेरेंट्स की जो है गार्जियन की कंसेंट की ज़रूरत होगी कि वो इन इंस्ट्रक्शन को चाहे तो वो क्या कर सकता है, अटेंड कर सकता है, और अगर ना चाहे तो वो नहीं चाहता तो वो अटेंड नहीं कर सकता। तो देखिए आर्टिकल 28 के अंदर जो है चार टाइप की जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उनके बीच में डिफरेंस बताया गया है। तो आप देख सकते हैं चार टाइप की कौन सी है। एक तो पूरी की पूरी जो स्टेट के द्वारा मेंटेन की गई है वो है। सेकंड के अंदर बात की गई है एडमिनिस्टर तो स्टेट के द्वारा की गई है, लेकिन एस्टेब्लिश की गई है किसके द्वारा, ट्रस्ट और एंडोमेंट जो एंडोमेंट है उसके द्वारा इसको एस्टेब्लिश किया गया। थर्ड टाइप की इंस्टीट्यूशन के अंदर बात की गई है कि ये स्टेट के द्वारा रिकॉग्नाइज है और फोर्थ टाइप में कहा गया है कि इनको जो है स्टेट से एड मिलती है, यानी सहायता मिलती है, ग्रांट मिलती है। तो देखिए जो ए के केस में है, जब पूरी की पूरी मेंटेन की गई है स्टेट के द्वारा, यहाँ पर कम्प्लीटली प्रोहिबिट है, यहाँ पर कोई भी रिलीजियस किसी भी रिलीजन को फॉलो करने से रिलेटेड कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं दी जाएगी। बी के अंदर जो है इंस्ट्रक्शन दी जा सकती है क्योंकि जिस एंडोमेंट और फंड, जिस एंडोमेंट और ट्रस्ट ने उसको एस्टेब्लिश किया है, अगर वो किसी पार्टिकुलर रिलीजन को फॉलो करता है तो उससे रिलेटेड जो है रिलीजियस इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दी जा सकती हैं। अब बात करते हैं जो सी और डी के अंदर यानी रिकॉग्नाइज्ड बाय द स्टेट और जो एड रिसीव करता है स्टेट से, तो यहाँ पर जो है परमिट की गई है लेकिन वॉलेंटरी बेसिस पर है, यानी आपकी कंसेंट जरूरी है। अगर आप चाहे तो ऐसी इंस्ट्रक्शन को क्या कर सकते हैं, अटेंड कर सकते हैं, और अगर आपका मन नहीं है अटेंड करने का तो आप उससे जो है डिनाई भी कर सकते हैं। तो ये जो है हमारी फोर टाइप की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन यहाँ पर दी गई है। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये जो पार्ट है वो फिनिश होता है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। If you like the video then please like, share and subscribe our channel and press the bell icon for the further notification of the video. Thank you, thank you for watching the video. Take care of yourself and God bless you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.